लोकसभा चुनाव में इस बार कई दिग्गजों के क्षेत्र में उलटफेर देखने को मिला। Congress के 23 विधायक अपने क्षेत्र में पिछड़ गए और इनमें पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व मंत्री अशोक चांदना जैसे नाम शामिल है। वहीं वर्तमान bjp सरकार के 6 मंत्रियों के इलाकों में भी bjp उम्मीदवार पिछड़े हैं, तो bjp के 30 विधायक भी अपने क्षेत्र में अपनी पार्टी के उम्मीदवारों को बढ़त नहीं दिला सके। एक खास रिपोर्ट देखिए।
लोकसभा चुनाव परिणाम के बाद अब प्रदेश में दोनों ही प्रमुख दलों ने मंथन शुरू कर दिया है। प्रदेश Congress अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने पूरे चुनाव परिणाम की रिपोर्ट बनाकर आलाकमान को सौंप दी है। Congress के लिए खुशी की बात यह है कि 10 साल बाद Congress प्रदेश में खाता खोलने में कामयाब रही है। इस बार खुद Congress ने 8 सीटें जीती, जबकि गठबंधन के रूप में कुल 11 सीटें। कई जगह भाजपा विधायकों के क्षेत्र में Congress को बढ़त मिली, लेकिन साथ ही Congress के 23 विधायक ऐसे हैं जिनके क्षेत्र में Congress या गठबंधन के प्रत्याशी पिछड़ गए। पूर्व सीएम अशोक गहलोत की सरदारपुरा सीट से केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत जीते। यहां से Congress उम्मीदवार करण सिंह उचियारड़ा को कम वोट मिले। पूर्व मंत्री अशोक चांदना भी अपने क्षेत्र में Congress उम्मीदवार को बढ़त नहीं दिला सके। सरदारपुरा से अशोक गहलोत, नोखा से सुशीला डूडी, चौमू से शिखा मील बराला, रतनगढ़ से पुसाराम गोदारा, किशनगढ़ बांस से दीपचंद खैरिया, मुंडावर से ललित यादव, किशनगढ़ से विकास चौधरी, पाली से भीमराज भाटी, लाडनू से मुकेश भाकर, परबतसर से रामनिवास गावड़िया, बांसवाड़ा से अर्जुन बामड़िया, मावली से पुष्कर डांगी, हिंडोली से अशोक चांदना, बूंदी से हरिमोहन शर्मा, सूरजगढ़ से श्रवण कुमार, उदयपुर वाटी से भगवाना राम सैनी, धौलपुर से शोभा रानी कुशवाहा, राजा खेड़ा से रोहित बोहरा, खानपुर से सुरेश गुर्जर, फुलेरा से विद्याधर सिंह, रेवदर से मोतीराम कोली, रानीवाड़ा से रतन देवासी, भीनमाल से समरजीत सिंह अपने क्षेत्र में Congress उम्मीदवार या गठबंधन के उम्मीदवार को बढ़त नहीं दिला पाए। धौलपुर जिले में 5 विधायक Congress के हैं, लेकिन इनमें से 2 के क्षेत्र में इस बार Congress पिछड़ गई। शोभा रानी की धौलपुर शहर सीट और रोहित बोहरा की राजाखेड़ा सीट से Congress उम्मीदवार पीछे रहे। नागौर लोकसभा क्षेत्र के 8 विधानसभा क्षेत्र में 4 सीट Congress की हैं, लेकिन इनमें से लाडनू और परबतसर में गठबंधन के हनुमान बेनीवाल पिछड़ गए। लाडनू से मुकेश भाकर तो परबतसर से रामनिवास गावड़िया विधायक हैं, लेकिन दोनों ही अपने क्षेत्र में बेनीवाल को बढ़त दिलाने में नाकाम रहे। जालोर सिरोही लोकसभा सीट में 8 विधानसभा क्षेत्र हैं, जहां से 3 पर Congress के विधायक हैं और तीनों ही जगह से Congress विधायक लोकसभा प्रत्याशी वैभव गहलोत को बढ़त नहीं दिला सके। रेवदर, रानीवाड़ा और भीनमाल सीट से मोतीलाल, रतन देवासी और समरजीत सिंह की पकड़ कमजोर नजर आई। झुंझुनू सीट पर ब्रजेंद्र ओला सूरजगढ़ विधानसभा क्षेत्र से पिछड़ गए।
सूरजगढ़ से श्रवण कुमार विधायक हैं। ओला और श्रवण कुमार में राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता भी रही है। भीलवाड़ा लोकसभा क्षेत्र में कांग्रेस विधायक और पूर्व मंत्री अशोक चांदना का हिंडोली विधानसभा क्षेत्र भी आता है, लेकिन चांदना लोकसभा में सीपी जोशी को बढ़त नहीं दिला सके। इसी प्रकार bjp सरकार के 6 मंत्री और 30 bjp विधायक भी अपने क्षेत्र में अपनी पार्टी के उम्मीदवारों को बढ़त नहीं दिला सके।
राजस्थान में कांग्रेस के विधायकों के प्रदर्शन पर अब प्रदेश कांग्रेस कमेटी मंथन करेगी। जिन कांग्रेस विधायकों के क्षेत्र में लोकसभा प्रत्याशी को पीछे रहना पड़ा, वहां क्या कारण रहे और क्यों वोट नहीं मिल पाए, इस पर मंथन होगा। लेकिन साथ ही मंथन होगा उन नेताओं पर भी जिन्होंने चुनाव में सक्रियता नहीं दर्शाई। पार्टी आला कमान तक ये पूरी रिपोर्ट जाएगी और इस बात की संभावना है कि प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा आला कमान से इस बात की जल्द ही हरी झंडी भी ले लेंगे कि जो निष्क्रिय थे उनकी छुट्टी की जाए। और माना यह जा रहा है कि 20 जून के बाद प्रदेश कांग्रेस कमेटी एक्टिव मोड में नजर आएगी। कैमरामैन नरेंद्र के साथ Naresh Sharma, first India news, Jaipur.